सहारनपूर पुलिस अपरात करने वाले लगों के खिलाफ सक्त नजर आ रही है और लगातास सहारनपूर पुलिस अपरात करने वालों के खिलाफ कारेवाही करते हुई नजर आ रही है लेकिन फिर भी कुछ ऐसे अंतराजी लूटेरे जो सहारनपूर पुलिस के लिए सरदर्द बन चुके हैं और लूट जैसी वारदाताओं को अंजाम देने से बाज नहीं आ रहे आपको बता दें कि अंतराजी लूटेरे गैंग के सद्वस्यों ने कुछ दिन पहले आठ लाग की लूट की घटना को अंजाम दिया था जिसको लेकर सहारनपूर पुलिस तभी से इनकी तलाश में जूटी हुई है आखिरकार साहारनपूर पुलिस ने इसमें सफलता भी हासिल कर ली है लेकि फिर भी इस तरह के लूटे ने साहारनपूर पुलिस के लिए सरदर्द बन चुके है इसी महें 21 तारीकों ताना देवबंद के अंतरगत एक लूट की गटना हुई थी जिसमें जो ग्रामिन बैंक रहते हैं उसकी करमचारी से आट लाग रुपए बाइक सवार बदमाशों ने लूट लिये थे इसमें हमारे जो सोजी टीम और ताना टीम अतक प्रयास करके इस गटना का अनावरन किया गया है और इसमें एक अंतर राजी ग्यांग को भी पकड़ा गया है जिसमें अभी त रुपए अभी तक बरामद हुआ है और जो कार्तूस बरामद हुआ है इनके पास से तो यह इसमें एक करमचारी वहां भी काम करता था उसी ग्रामिन बैंक पे वह भी इसमें रिक्की करने में और यह बदमाशों में सहयोग देने में उनका रोल है और उनका भी गिरपतारी किया गया है और शेश अभियुक्तों के पास जो बचे जो पैसा है वो है उनका गिरपतारी करने के लिए टीम गटित किया गया है और पूरी टीम को मेरे द्वारा 25,000 रुपए का इनाम दिया गया है पुराना इतियास है इन लोगों का अभी आली में इसमें 302 में इसका व इनके किलाब गैंग्स्टर के करवाई की जाएगी सड़क सीवरेज, स्ट्रीट लाइ, पार्ग, कम्यूनिटी सेंटर, तुरंथ रिजिस्ट्री और प्रसेशन भी, कॉल 9466 034000 ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बैल आइकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें थान्यवाल